अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज की वीडियो में मैं एक ऐसी ग्रोथ कंपनी आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ जिसने अपने शेयर होल्डर्स को ऑलरेडी करोड़ों रुपए कमा कर दिए हैं और ये ऐसी ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनी है। अगर मैं बात करूँ तो इस वक्त अपनी इंट्रिंसिक वैल्यू से आधी कीमत पे ये शेयर ट्रेड हो रहा है। रिफाइनरी सेक्टर से इसका ताल्लुक है और इसमें डेली बेसिस पे तगड़े वॉल्यूम लगते हैं और लोग इसमें ट्रेडिंग भी करते हैं और रखने के लिए भी ये स्टॉक अभी जिस लेवल पर ट्रेड हो रहा है तो आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सकता है और आपकी इन्वेस्टमेंट को ये डबल कर सकता है। तो व्यूअर्स, जिस स्टॉक की आज मैं बात कर रहा हूँ इसका ताल्लुक रिफाइनरी सेक्टर से है और इसके जो 50% शेयर है वो पीएसओ के पास है। तो कंपनी का नाम है पाकिस्तान रिफाइनरी। आप देखें रिफाइनरी सेक्टर में अभी एक बहुत अच्छी मूव आई है, आज देखने को मिली है और साथ साथ आने वाले दिनों में रिफाइनरी सेक्टर में एक बहुत अच्छा चार्म आ सकता है। और जिस स्टॉक को आज मैं बात कर रहा हूँ इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से इसमें शॉर्ट टर्म में एक अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं और लॉन्ग टर्म में तो ये आपकी इन्वेस्टमेंट को डबल कर सकता है। तो व्यूअर्स, पाकिस्तान रिफाइनरी लिमिटेड को आज मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा। मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों को मैं टाइमली अच्छे स्टॉक्स के बारे में बताऊं ताकि आप लोग जो लोग शॉर्ट टर्म में या फिर डिविडेंड कमाना चाहते हैं तो उनको एक अच्छा प्रॉफिट मिल सके। तो व्यूअर्स, बहुत ही इंफॉर्मेटिव और प्रॉफिटेबल वीडियो होने जा रही है आज की। मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइमली मिलती रहे। तो सबसे पहले बात करूंगा इसकी करंट प्राइस की, जो कि इस वक्त ये शेयर ट्वेंटी फोर रुपीज़ पर ट्रेड हो रहा है। चौबीस रुपये में ये शेयर जो है वो इस वक्त मैं समझता हूँ कि ये फ्री में मिल रहा है। बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस है। जब आप इसकी फंडामेंटल्स देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि ये शेयर वाकई इतना सस्ता मिल रहा है। तो इस वक्त मैं कहूँगा कि ये शेयर लॉटरी का टिकट है। अगर आप इसको ख़रीदेंगे तो आपको जो है बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलेगा और साथ साथ इसका डिविडेंड भी आप इंजॉय कर सकते हैं। मार्केट कैप की बात करूं तो इस वक्त 15.5 बिलियन की इसकी मार्केट कैप है। ये एक ब्लू चिप स्टॉक है पाकिस्तान रिफाइनरी। ईपीएस चारों क्वार्टर का है 2024 में और अर्निंग इसकी आउटस्टैंडिंग है। लास्ट ईयर के मुकाबले में ऑलमोस्ट 60% इंक्रीज आया है अर्निंग में। तो 6.45 इसका ईपीएस आया है, जिसमें से जो बुक वैल्यू बनती है इसकी वो 51 रुपीज़ है। तो बुक वैल्यू के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो आधी से भी कम प्राइस में ये मिल रहा है शेयर।
मैंने आपको ब-, अ, हमेशा एडवाइस किया है कि कोई भी स्टॉक जब आप बाय करें तो ये चेक करें कि वो अपनी इंट्रिंसिक वैल्यू से कम कीमत में मिल रहा है तो आपको वो फ्यूचर में फ़ायदा देगा शेयर। डिविडेंड इसने अभी अनाउंस किया है और काफ़ी साल बाद इसने डिविडेंड अनाउंस किया है। दो रुपये का ये डिविडेंड दिया है, तो दो रुपये का डिविडेंड भी बहुत अच्छा डिविडेंड है। अर्निंग आउटस्टैंडिंग है, तो हर चीज़ ऊपर की तरफ है शेयर की, तो इसका मतलब है कि बहुत जल्द इसमें बहुत बड़ा आपको प्रॉफिट मिलने जा रहा है शेयर में। हिस्ट्री का हाई 470 है, आप देखें चार सौ सत्तर रुपये वाला शेयर है और इस वक्त से सिर्फ चौबीस रुपये में मिल रहा है, वो भी दो रुपये का डिविडेंड इसमें मौजूद है। तो व्यूअर्स, इतना सस्ता शेयर आपको पाकिस्तान रिफाइनरी डिविडेंड के साथ मिल रहा है, तो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है। मैं रिकमेंड करूंगा कि जो लोग रिफाइनरी सेक्टर में और स्पेशली ऐसे शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं जो डिविडेंड और ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनी हो, तो वो इस स्टॉक में ज़रूर इन्वेस्ट करें। तो व्यूअर्स, मेरी कोशिश होती है कि आप लोगों को मैं अच्छे अच्छे stocks बताऊं ताकि आप लोग stock market से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाएं और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। तो आई होप कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए एक वैल्यू एडिशन साबित हुई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में अपनी राय दें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइमली मिलती रहे। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।